हाय फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग। आप सभी का हार्दिक स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल Nursing Challengers में। मैं आपका दोस्त Subhash Choudhary आज फिर एक नए टॉपिक के साथ हाजिर हुआ हूँ। टॉपिक का नाम है Stage of death. बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है एंड इंटरेस्टिंग भी है। छोटा सा टॉपिक है लेकिन क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसमें से भी। अभी AIIMS पटना ने रिसेंटली तीन क्वेश्चन पूछे थे। आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए। लास्ट के अंदर वो क्वेश्चंस जो AIIMS पटना में आए ऐड किए हैं मैंने, आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखें। चलिए स्टार्ट करते हैं टॉपिक। सबसे पहले देखेंगे कुछ terminology. Mortis, it refers to death. Mortis word जहाँ भी मिले इसका मतलब होता है death. Pallor mortis, change the body colour. Pale means pallor mortis का मतलब है कि डेथ होने के बाद बॉडी का कलर है वो चेंज हो जाता है। सबसे पहले पेल कलर में चेंज होती है बॉडी। सबसे पहली स्टेज है पेलर मॉर्टिस। नेक्स्ट है Algor mortis, means gradual decrease body temperature. Algor mortis में मतलब ग्रेजुअल मीन्स लगातार बॉडी का टेम्परेचर है वो डिक्रीज होता रहेगा। ये पेलर मॉर्टिस के बाद में नेक्स्ट स्टेज है। नेक्स्ट है rigor mortis, means stiffening of body. Body में स्टिफनेस आ जाएगी। जैसे ही बॉडी का टेम्परेचर डिक्रीज होगा उसके बाद स्टिफनेस स्टार्ट हो जाएगी। तो stiffness of body is called rigor mortis. Last है livor mortis. Body colour are change in blue. Body का कलर है वो ब्लू कलर में हो जाती है, उसे कहते हैं Levor mortis. ये थी कुछ टर्मिनोलॉजी, अभी इनको फुल डिटेल में देखते हैं। फर्स्ट है pallor mortis, first stage of death. Next change colour as a pale. Next है within two hour. Next due to decrease circulation या स्टॉप द सर्कुलेशन. मीन्स जो पेलर मॉर्टिस है वो डेथ की पहली स्टेज है जिसके अंदर बॉडी का कलर पीला हो जाता है, मीन्स पेल कलर हो जाता है। ये डेथ जैसी होती है उसके दो घंटे बाद स्टार्ट हो जाती है। Due to decrease circulation means जो बॉडी में सर्कुलेशन हो रहा था नॉर्मली वो अब या तो कम हो जाएगा या फिर स्टॉप हो जाएगा, पूरी तरीके से रुक जाएगा। उसकी वजह से बॉडी का कलर है वो पेल हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेज है Algor mortis.
Second stage of death, gradually reduce the body temperature within या आफ्टर टू आवर्स। मीन्स जो एल्गर मोर्टिस है वो डेथ की सेकेंड स्टेज है, जिसके अंदर ग्रेजुअली मीन्स लगातार बॉडी का टेम्परेचर है वो रिड्यूस होता रहेगा। ये जो शुरू होती है आफ्टर टू आवर्स मीन्स दो घंटे बाद में एल्गर मोर्टिस देखने को मिलेगा। इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ जो बॉडी का टेम्परेचर है वो रिड्यूस होता रहेगा। ये थी एल्गर मोर्टिस। इसके बाद में देखेंगे नेक्स्ट स्टेज जिसका नाम है rigor mortis. Sorry, third stage of death, stiffening of the body. Next है duration after six to eight hours. Means जो राइगर मोर्टिस है वो डेथ की थर्ड स्टेज है, जिसके अंदर बॉडी में स्टिफनिंग हो जाती है। मीन्स स्टिफनिंग मतलब होता है अकड़ना, बॉडी अकड़ जाती है बिल्कुल। मीन्स आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर, जिसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है, या तो सीधा सीधा मिलेगा क्वेश्चन या फिर घुमा फिरा के पूछेगा क्वेश्चन। जैसे यहाँ पर है स्टिफनिंग ऑफ बॉडी, आपको वहाँ पर पूछ ले stiffening of hands, stiffening of neck, stiffness of extremities, कुछ भी पूछे आपको राइट आंसर करना है राइगर मोर्टिस। ये डेथ के छः से आठ घंटे बाद हो जाती है, मतलब अकड़न छः से आठ घंटे बाद हो जाती है। नेक्स्ट है livor mortis, fourth stage of death. Body colour blue due to total shifting in the lower extremities. Livor mortis death की लास्ट स्टेज है, यानी कि फोर्थ स्टेज है, जिसके अंदर बॉडी का कलर ब्लू हो जाता है ड्यू टू टोटल शिफ्टिंग और in the lower extremities. Means जो टोटल शिफ्टिंग है, जो फ्लूइड वगैरह है वो सब कुछ शिफ्ट हो जाता है लोअर एक्सट्रीमिटीज में, उसकी वजह से बॉडी है ब्लू हो जाती है। नेक्स्ट है केयर ऑफ डेथ बॉडी। आपको केयर क्या करनी है जो डेथ बॉडी है उसकी। फर्स्ट है a nurse should confirm the death then inform the doctor. Nurse है वो सबसे पहले कंफर्म करेगी कि पर्सन की डेथ हुई है या नहीं हुई है। अगर डेथ कंफर्म हो जाती है तो सबसे पहला काम है डॉक्टर को इन्फॉर्म करना। नेक्स्ट है doctor are confirm the death by ECG. Doctor है वो कंफर्म करेगा death by the ECG, ECG के द्वारा। नेक्स्ट है confirmation of death then remove all catheters and cannula. जैसे ही कंफर्म हो जाती है कि डेथ हो चुकी है तो सबसे पहले उसके जो भी कैथेटर्स कैनुलाज लगे हुए हैं उनको रिमूव करना है। नेक्स्ट है cover the patient body in grey sheet. सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जो डेड बॉडी है, जो भी पेशेंट की बॉडी है उसको ग्रे शीट में कवर करना है। नेक्स्ट है preserve the patient Body in formalin three months, यानी कि जो पेशेंट की बॉडी है उसको फॉर्मलिन के अंदर प्रिजर्व किया जा सकता है तीन महीने तक। नेक्स्ट है टैगिंग द पेशेंट. टैगिंग का मीन्स होता है कि आइडेंटिफिकेशन कार्ड या लेबल जो भी मतलब सूटेबल होगी पेशेंट को पहचाना जा सके, वो आपको पेशेंट के लगाना है, जिससे पेशेंट को आइडेंटिफाई किया जा सके, मतलब जो भी डेड बॉडी है उसको आइडेंटिफाई कर सके कि ये किस पर्सन की डेड बॉडी है। ये थी केयर ऑफ डेड बॉडी, जो भी डेड बॉडी है उसकी केयर आपको कैसे करनी है। अब हम कुछ इमेज देखेंगे, क्योंकि आजकल इमेज बेस्ड क्वेश्चन भी आते हैं, तो ये जो स्टेज है उनमें से एक दो स्टेज देख लेते हैं। पेलर मॉर्टिस, ये आपको इमेज दिखाई दे रही होगी। इसके अंदर जैसी डेथ होती है उसके पंद्रह मिनट बाद पेल कलर होना स्टार्ट हो जाता है बॉडी का, क्योंकि सर्कुलेशन रुक जाता है। नेक्स्ट आपको दिखाई दे रहा होगा Algor mortis, जिसके अंदर ग्रेजुअली मीन्स लगातार बॉडी टेम्परेचर डिक्रीज हो रहा है। नेक्स्ट है ये है Levor mortis, आपको ब्लूइश डिस्कलरेशन दिखाई दे रहा होगा बॉडी का, ये टोटल शिफ्टिंग होने की वजह से Levor mortis अराइज होती है। ये सबसे लास्ट स्टेज होती है डेथ की, जिसके अंदर Levor mortis होता है। अभी हम देखेंगे तीन क्वेश्चन जो एम्स पटना में रिसेंटली पूछे हुए हैं डेथ ऑफ स्टेज से। First, the gradual decrease in body temperature after death is called, means death के बाद में बॉडी का टेम्परेचर लगातार डिक्रीज हो रहा है, इसे क्या कहते हैं? तो राइट आंसर होगा Algor mortis. Algor mortis मैंने बताया है, जिसमें बॉडी का टेम्परेचर ग्रेजुअल डिक्रीज हो रहा है। ये क्वेश्चंस थे जो पूछे हुए हैं एम्स पटना में recently. Second stage, third stage and fourth stage, तीनों स्टेज से क्वेश्चन पूछे हैं, सिर्फ एक स्टेज नहीं पूछी गई, वो थी pallor mortis first stage. Next question देखते हैं जो एम्स पटना में पूछा हुआ है। चलिए, the discoloration that appears in the dependent areas of the body after death is called, मतलब डेथ के बाद जो डिपेंडेंट एरियाज है वो डिस्कलरेशन हो जाता है, उनमें डिस्कलरेशन हो जाता है, उसे क्या कहते हैं? राइट आंसर होगा Levor mortis, जो कि लास्ट Stage of death है, livor mortis. Next question, stiffness in the body that occurs after two to four hours after death is called. Right answer is rigor mortis. Death के दो से चार घंटे बाद बॉडी में स्टिफनेस होना क्या कहलाता है? राइट आंसर होगा राइगर मॉर्टिस। ये थर्ड Stage of death है जिसके अंदर बॉडी में अकड़न आ जाती है। तो ये थे कुछ क्वेश्चंस जो एम्स पटना में पूछे हुए हैं, उम्मीद है कि आगे भी क्वेश्चंस मिल सकते हैं। इसे ऐसे नहीं समझना है कि भाई छोटा है टॉपिक तो हम नहीं पढ़ें, क्योंकि क्वेश्चंस कहीं से भी आ सकते हैं। ये तो जो एग्जामिनर होता है उस पर डिपेंड करता है कहाँ से क्वेश्चन डालता है, ठीक है। इसलिए घर पर रहिए, सेफ रहिए और पढ़ते रहिए। आपको जहाँ से भी जो मटेरियल मिले आप बस पढ़ते रहिए, क्योंकि कंटिन्यूटी है वो ज़रूरी होती है। एग्ज़ाम्स कभी भी आ सकते हैं, जैसे लॉकडाउन खुला वैसे ही वैकेंसी जा सकती है, एग्ज़ाम्स आ सकते हैं। इसलिए अपनी प्रिपरेशन है वो पहले से ही करते रहिए। और एक बात, जिसने एम्स पटना का पेपर दिया है उसे पता है कैसा आया था पेपर, और जिसको चाहिए वो कमेंट में ज़रूर लिखे। मैं बहुत जल्द उनके लिए वो पेपर जो एम्स पटना में लगा था वो लेके आऊँगा। Thank you.